दामो जिरे के नर्सिंग गढ़ लाके में दिन दहाडे घर में घुसकारे एक महिला को गोली मार कर चेन लूटने का संसनी खेज मामला सामने आया है गोली लगने से घायल महिला को पहले दामो जिला अस्पताल ले जाया गया जहां महिला की हालत कमभीर होने पर जबलपुर रेफर कर दिया गया बदमाश ने घटना को उस समय अंजाम दिया जब आरती थी बारी तो पहर में घर पर टीवी देख रही थी घायल महिला के बेटे के मताबक अग्याद बदमाश ने घर में घुसकर उसकी मा की गले से चेंड लूटने की कोशिश की जब उसकी मा ने लूट का विरोध किया तो बदमाश ने उसके पेट में गोली मार दी डॉक्टरों ने भी महिला के पेट में गोली लगने की पुष्टी की है वारदात के बाद लोगों ने एक संदिक्ट को पकड़ कर पुलिस को सौपा था लेकिन पुलिस ने उसे लेकर कोई खुलासा नहीं किया CSP का कहना है कि पुलिस मामले की चांच कर रही है बोली लगने से घायल हुई महिला की हालत में सुधार होने के बाद उसके बयान को लेकर आगे कारवाई की जाएगी अब यह सब बताया जा रहा है लेकिन अभी जो पीड़ित है जिसको गोली लगी है और इसको जोल पर कर दिया गया है उसके कथन के अधार पर ही इसमें कुछ कहा जा सकता है मदमाश ने जिस घर में घुसकर वारदात को अंजाम दिया वो नर्सिंग गड़ पुलिस चौकी से चंद कदमों की दूरी पर है आरोपी इस तरह से दिन दहाडे वारदात को अंजाम देकर अगर फरार हो जाता है तो पुलिस की सतर्कता पर जरूर सवाल खड़े होंगे फिलहाल देखना होगा कि आरोपी को कब तक गिरफतार करके पुलिस मामने में खुलासा करती है दामों से शांतनु भरत की रिपोर्ट